हेलो स्टुडेंट्स, कॉर्परेट अकाउंटिंग के इस वीडियो सीरीज में आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में हम अकाउंटिंग ऑफ शेर कैपिटल अपना चेप्टर पढ़ रहे थे और मैं आज आपको इस वीडियो में four feature of shares कराने वाला हो in the case of premium ठीक है तो जब हमने share premium पे issue करे हो या reissue हमने premium पे किया हो तो उसवक्त four feature का case कैसा बनता है वो मैं आज आपको इस वीडियो में कराने वाला हूं तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं तो दूस्तो सबसे पहले हम एक एग्जामपल लेते हैं चोटा सा और उस एग्जामपल की है से समझेंगे तो सबसे पहले मान लीजिए ए लिमिटेड एक कमपनी है इशु करती है 10,000 शियर ठीक है 10,000 शियर एट दे रेट 10 इच एट 10% प्रीमियम पे ठीक है 10% प्रीमियम पे शु किये जा रहे है अब उसने कहा एप्लिकेशन पे है हमारे पास और अलाउटमेंट पे रखी कॉल उसने और लास्ट कॉल उसने एक फाइनल कॉल रख दी ठीक है तो मैं किवल 4 फीचर वगेरा ही बताऊंगा बच्चे है ना क्यूंकि 4 फीचर ही हमारे पास चल रहा है तो एप्लिकेशन 3 रुपे और यहां पर हमने 6 रुपे रख लिए और 5 रुपे रख दिये विद प्रीमियम है ये ठीक है विद प्रीमियम है अलाउटमेंट यानिकी 4 फ्लस 1 है तो 10 परसंट 1 रुपे रहा है तो 1 रुपे प्रीमियम है अब कितना बचा तीन बचा फाइनल कॉल के लिए तो एक मिस्टर एक्स थे मिस्टर एक्स जिनके पास जो है हमने 100 शेयर जिन्होंने लिए हुए थे ठीक है और इन्होंने एप्लिकेशन मनी दे और फाइनल कॉल भी इन्होंने नहीं दी ठीक है चलिए अब इनके शेयर जो है वो रीशू किये जाएंगे रीशूड एट तो मैं इसको ना दो केस में कराऊंगा आपको तो मैं अभी नहीं लिख रहा हूं रीशू के लिए विकेवल फॉर फीचर के लिए लिए लिखता ह आप क्या होऋ दिल है अलाॉटमेंट पे ना फेल हो गए है इन्होंने इन्होंने एक रूपए का प्रीमियम था झा अगर प्रीमियम नई दिय तो जी इनकम अपकी आनी चाहिए तो अब आप उसे अपनी परीमियन या दो आपका इंकम स्चावत कर माना क्योंकि नहीं रही वो loss है आपके लिए तो आपने security premium को क्या कर दिया debit कर दिया तो security premium account क्या हो गया debit हो गया अब security premium जब ही debit होगा जब कोई shareholder जिसके हम share forfeit कर रहे हैं वो उस call को ना दे यानि कि वो premium को ना दे तो यहां पर आप देख सकते हैं उसने allotment नहीं दी इसका मतलब उसने allotment के साथ premium भी नहीं दिया इस वज़े से हम security premium को debit कर रहे हैं to share forfeiture to share forfeiture next है किस-किस के वज़े से इसके share forfeit किया जा रहे हैं इसने भाई allotment पर पैसे नहीं दिया था और to share final call पर भी इसने पैसा नहीं दिया था इस वज़े से हम इसके shares को क्या कर दे रहे हैं यहां पर forfeit कर दे रहे हैं तो देखते हैं भाई कैसे कैसे आएगा तो इसके shares कितने हैं 100 shares है इसके और इससे हमने पूरे 10 रुपे मांगे क्योंकि final call तक मांगा तो called up पूरा 10 रुपे हुआ security premium में 1 रुपे का था जो कि इसने नहीं दिया और alloutment पे 100 रुपे पांच नहीं दिया और final call पे 100 रुपे इसने नहीं दिया आमें तो यहां 1000 यहां एक 100 और यहां पर 500 और यहां पर 300 तो 800 में से 11 हो गए बच्चे 300 तो 300 आ गए भाई हमारे share for feature अकाउंट में अब देखे नेक्ट देखे बच्चे अब इसके बाद क्या होगा हम इसको रीशू कर रहे हैं तो मैं क्या कर रहा हूँ रीशू के लिए न दो case बना रहा हूँ जिसमें आपको clear हो जाएंगी चीजे पहला case मैंने बनाया case 1 case 1 मे रीशू में करूँगा रीशू रीशू एट रुपीज एट पर शेयर फुली पेड़ अप ठिक है एट रुपीज पर शेयर फुली पेड़ अब देखे नेक्ट देखेगा द्यान से तो जब हम रीश इसको दुबारा रीशू करेंगे तो बैंक अकाउंट डेविट क्यू लॉस हुआ है, 4 feature करते वक्त, 3 issue करते वक्त तो यहां share 4 feature account में चला जाएगा और 2 share capital, यहां पर जितने के share आपने issue करें, जितने से आपकी share capital बढ़ेगी दुबारा से, वो आप यहां दिखाएंगे, तो आप 100 shares को कर रहे हैं, 8 रुपे पे, और fully paid up मतलब पूरा 10 का share लिया ज तो अब आप देख सकते हैं, अब next entry आप capital reserve में share 4 feature, जो भी आपका profit हुआ है, net profit, उसको आप transfer कर देंगे, 4 feature से जो भी profit हुआ है, तो entry यही होती है आपके पास, share 4 feature account debit to capital reserve, capital reserve में उसको transfer कर देते हैं, तो देखिएगा जरा profit कितना हुआ था share 4 feature करते वक्त, 300 का, loss कितने का 300 minus, 300 minus, 200 equals to 100 रुपे का आपका reserve में, capital reserve account में, ठीक है, अब देखिए दिहान से, case number 2 बनाएंगे हम लोग, case number 2, इसमें मैं ratio कर रहा हूँ, ratio at, ठीक है, ratio इस बार मैं इस तरीके से करूँगा कि मेरे पास जो है, वो कुछ security premium जो है, वो निकल कर आ जाए, तो issue at, rupees 12 पर share, 12 पर share, fully paid up, अब जड़ा ध्यान से इस वाले खेल को आप समझिएगा, fully paid up, अब आप दुबारा से ratio की entry करेंगे, तो ratio entry bank account debit, ठीक है, मैं इसको next page पे color change करके कर देता हूँ, या चलो यहीं पर कर देता हूँ, यहाँ पर भी जगा है, bank account debit, share for feature account debit, share for feature account debit, to share capital, ठीक है, अब आपने जो है, fully paid up, मतलब 10 का share, आपने कितने में issue करा है, इस बार बताईए, दस तो यहाँ आएगा, बारा में कर दिया, तो बारा में जब आपने इसको किया, तो आप यहाँ पर 100 into 12 लिखेंगे, ठीक है, तो यहाँ तो इसका तो relevance खतम ही हो जाता है, loss तो होई नहीं रहा है, है ना, 1200 में और इधर 1000 में, तो इसका मतलब 200 लुपे जो extra आ रहे हैं, आपके पास 2 लुपे, वो आपने security premium का जो है, वो अपने shareholder से वसूला है, तो यहाँ पर security premium आगे कितने की, 2 लुपे की, तो यहाँ पर 200 लुपे यह हो गया, ठीक है, अब last जो entry आप करते थे थे ना, capital reserve transfer वाली, वहाँ यहाँ तो कोई loss है ही नहीं, तो सारा का सारा आप जो यहाँ पर profit हो रहा था, 300 लुपे का, उसको पूरा transfer कर देंगे, तो आपके पास last entry में और करके दिखा देता हूँ, next page पे, last entry होगी, share capital account debit, share capital account debit, to capital reserve, तो आपको 300 का profit हुआ था, loss तो आपको कोई हु ही नहीं है, तो 300 minus 0 equals to 300 का 300 आपने capital reserve में डाल दिया, clear वच्चे, तो इस तरीके से मतलब इन चीजों को जो है, वो करते हैं हम, ठीक है, अब next, एक और case रह गया है, हमारे पास four feature का, जिसमें over subscription आजाता है, shares पे, और उस वक्त four feature होता है, उस वक्त working note बनाना पड़ता है हम अब को एक question की help से समझाऊंगा, इसके बाद एक और next video आएगी, उसमें मैं इस question की help से आपको यह topic अच्छे से समझाऊंगा, ठीके बच्चे, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को like जरूर कर दें, और इसी तरीके से और वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को subscribe कर लीजिए, अधिन Classes अप को download कर लीजिए, क्योंकि अधिन Classes अप पर मैं इसी तरीके के वीडियो लेक्चर्स आप सभी को provide कराता रहता हूं, तो आपको कोई भी दिक्कत आएगी, वो आप सब को solve हो जाएगी, यहाँ पर वीडियो लेक्चर्स देखकर, और जादा जानकारी के लिए आप मुझे मेरे इस नमर पर contact कर सकते हैं, मैं आप सभी को पूरी guidance देने की कोशिस करूँगा, चलिए next वीडियो मिलते हैं,